Good morning everyone, welcome to exam orbit classes. तो आज है 18 जुलाई और आज के इस सेशन में 18 जुलाई से संबंधित Current affairs के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको करना है कमेंट्स बॉक्स में। भारत इंडोनेशिया आर्थिक और वित्तीय वार्ता शुरू करने की जो घोषणा है ये किसने की है? राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, एस जयशंकर या फिर निर्मला सीतारमण। इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा क्लास के लास्ट में और जिनको आंसर पता है वो लिखेंगे कमेंट्स बॉक्स में। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास का पहला सवाल, खबरों में रहा कास पठार किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये सवाल काफ़ी महत्वपूर्ण है आगामी परीक्षा की दृष्टि से और यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है करंट प्लस ज्योग्राफी का। पूछा जा सकता है कि कास पठार किस राज्य में आता है, तो ये आता है महाराष्ट्र में। डिस्कस कर लेते हैं इस पठार के बारे में। देखिए, कास पठार भारत के महाराष्ट्र में सतारा शहर से 25 किलोमीटर पश्चिम में स्थित एक पठार है। यह पठार कोयना वन्यजीव अभ्यारण्य से सटा हुआ है। याद रखेंगे कि 2012 में यूनेस्को ने इसे विश्व प्राकृतिक विरासत स्थल घोषित किया था और फूलों की 800 से अधिक प्रजातियां इस पठार पर पाई जाती हैं। अब ये पठार सुर्खियों में क्यों है ये जान लेते हैं। देखिए, इसका सुर्खियों में आने का कारण है अगरकर अनुसंधान संस्थान पुणे रिसर्च। ठीक है, ये जो रिसर्च सेंटर है ये पुणे में है। ये शोध भारत के ग्रीष्मकालीन मानसून के बदलाव पर केंद्रित है जो कि किया गया है अनुसंधान द्वारा। शोध में अनेक संकेत मिले हैं जो मानव जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जिसके कारण यह पठार सुर्खियों में आ गया है। तो आपको बस इतना याद रखना है कि कास पठार कहाँ पर स्थित है, तो कास पठार आता है महाराष्ट्र में। इसके अलावा क्वेश्चन बन सकता है कि अगरकर अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, तो आंसर हो जाएगा ये है पुणे महाराष्ट्र में। आगे डिस्कस कर लेते हैं स्पेशल डोज फॉर एग्जाम में। किस पठार को अंतर पर्वतीय पठार की श्रेणी में नहीं रखा जाता है? छोटा नागपुर पठार को। टेलीग्राफिक जो पठार है ये कहाँ पर है? तो ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में आता है। विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पठार कौन सा है? तो तिब्बत का पठार है। पोटवार जो पठार है ये आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेगा। मैप के माध्यम से भी आप सभी समझ सकते हैं कुछ महत्वपूर्ण पठार हैं भारत के, जैसे कि बुंदेलखंड का पठार, बघेलखंड का पठार, शिलांग पठार, छोटा नागपुर पठार, दंडकारण्य पठार, तेलंगाना का पठार, मालवा पठार, दक्कन पठार और कर्नाटक पठार। मालवा पठार याद रखेंगे, ये बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। अब डिस्कस कर लेते हैं महाराष्ट्र के बारे में। तो लोकेशन आप सभी मैप में देख लीजिए, ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के बारे में क्या क्या याद रखेंगे? तो महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। वर्तमान में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं, राज्यपाल रमेश बैस हैं। निर्वाचन सीटें यहाँ पर लोकसभा सीटें 48 हैं, राज्यसभा सीटें 19 हैं, विधानसभा सीटों की संख्या यहाँ पर 218 है। प्रमुख जो लोक नृत्य है वो है लावणी। प्रमुख नदियां हैं कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, भीमा नदी। यहाँ की जो प्रमुख झील है वो है लोनार झील। महाराष्ट्र के प्रमुख नेशनल पार्क और अभ्यारण्य कौन कौन से हैं? जैसे कि Tadoba national park, Chandoli national park, Gugamal national park, Bhimashankar national park, Malvan समुद्री अभ्यारण्य, नागजीरा वन्यजीव अभ्यारण्य। ये आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? महाराष्ट्र में। राजकीय पशु गिलहरी है, राजकीय पक्षी कबूतर है और राजकीय वृक्ष है आम। प्रमुख मंदिर कौन से हैं? कैलाश मंदिर, सिद्धि विनायक मंदिर, महाबलेश्वर मंदिर। मुख्यालय किस किस के हैं? तो याद रखेंगे RBI, SBI, Axis bank, ICICI bank, Kotak Mahindra bank, SEBI, NSE, BCCI, इन सभी के मुख्यालय आपको मुंबई महाराष्ट्र में देखने को मिलेंगे। तो अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा और इस क्लास की जो पीडीएफ है वो बाद में आप सभी को टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर एग्जाम ऑर्बिट क्लासेस से लोगो आपको दिखाई देगा। जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है फ्रेंड ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर करंट से संबंधित ईजिली अपडेट आपको मिल जाता है और करंट के क्वेश्चन भी आपको इस टेलीग्राम चैनल पर कराए जाते हैं। अगला सवाल है कि भारत मंगोलिया संयुक्त सैन्य अभ्यास, जिसे हम कहते हैं नोमैडिक एलिफेंट, तो इसका जो आयोजन है ये कहाँ पर किया जा रहा है? देखिए, भारत इस अभ्यास में भाग लेता है तो जाहिर सी बात है महत्वपूर्ण है। तो ये जो अभ्यास है ये हो रहा है उलान बटार यानी कि मंगोलिया के कैपिटल में। 2023 का ये अभ्यास है और इसका जो आयोजन है ना वो 17 से 31 जुलाई 2023 तक मंगोलिया के उलान बटार में किया जाएगा। मंगोलिया की बात कर लेते हैं तो मैप में आप सभी लोकेशन देखेंगे, ये है मंगोलिया। मंगोलिया जो है ना ये लैंडलॉक कंट्री है, जैसे कि ऊपर आप इसके देखेंगे तो रसिया है और इसके जस्ट नीचे आपको चाइना देखने को मिलेगा। मंगोलिया के बारे में और क्या क्या याद रखेंगे तो राजधानी तो अभी हम डिस्कस कर ही चुके हैं। करेंसी यहाँ की मंगोलियाई तुगारिक है। राष्ट्रपति जो वर्तमान में है इनका नाम है उखनागिन खुरेलसुख, जो कि वर्तमान में मंगोलिया के प्रेसिडेंट हैं। कुछ महत्वपूर्ण अभ्यास हैं जिनके बारे में जान लेते हैं। भारतीय सेना के सप्त शक्ति कमान ने राजस्थान और किस राज्य में सुदर्शन शक्ति 2023 अभ्यास किया? पंजाब में। भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात के बीच समुद्री साझेदारी अभ्यास का जो पहला संस्करण है ये कहाँ पर हुआ था? ओमान की खाड़ी में। द्विपक्षीय वायु अभ्यास वीर गार्जियन 2023 ये जापान में हुआ है। भारत और किस देश की सेनाओं के बीच संयुक्त अभ्यास साइक्लोन फर्स्ट हुआ? मिस्र। भारत अमेरिका अभ्यास तर्कस कहाँ पर हुआ? तो इसका आयोजन चेन्नई में किया गया था।
अगला सवाल, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के नए एकीकृत टर्मिनल भवन का उद्घाटन करेंगे? तो फ्रेंड्स 18 जुलाई यानी कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा वर्चुअली तरीके से, आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इस समय यूएई की यात्रा पर गए हुए हैं, तो वर्चुअली तरीके से इसका उद्घाटन करेंगे। और कहाँ पर? तो वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अब क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वीर सावरकर जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है ये कहाँ पर है? तो आंसर होगा पोर्ट ब्लेयर। अब आप मुझे बताएंगे कि पोर्ट ब्लेयर किसकी कैपिटल है? इसका आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करना है। डिस्कस कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण हवाई अड्डों के बारे में, जैसे कि संस्कृत भाषा में अनाउंसमेंट करने वाला दुनिया का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। शिवमोगा हवाई अड्डा का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो बी एस येदियुरप्पा हवाई अड्डा। कौन सा हवाई अड्डा पूरी तरह से हाइड्रो और सौर ऊर्जा से चलने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बना है? तो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि नई दिल्ली में है। हिसार हवाई अड्डे का नया नाम क्या कर दिया गया है? महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। भारत का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री हवाई अड्डा कौन सा है? तो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा ये आता है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्किल इंडिया परियोजना ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की लुप्त हो रही नमदा कला को सफलतापूर्वक पुनर्जीवित करा है? तो फ्रेंड्स देखिए, नमदा कला जो है इसका संबंध है जम्मू कश्मीर से। किससे संबंधित है? तो आप याद रखेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में बन सकता है। देखिए, नमदा एक पारंपरिक कश्मीरी शिल्प है जिसमें भेड़ की ऊन का उपयोग करके फेल्टेड कालीन बनाना और रंगीन हाथ की कढ़ाई को शामिल करना है। ठीक है, तो इसे पुनर्जीवित किया गया है स्किल इंडिया परियोजना के तहत। अब स्पेशल फोर एग्जाम में डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि मधुबनी चित्रकला किस राज्य से संबंधित है? ये बिहार से संबंधित है और ये काफ़ी प्रसिद्ध है। फुलकारी चित्रकला ये पंजाब से संबंधित है। राव जो प्रसिद्ध लोक नृत्य है इसका संबंध जम्मू कश्मीर से है। थेवा कला किस राज्य की है? तो ये राजस्थान की है। कमलकारी याद रखेंगे, बहुत पूछी जाती है एग्जाम में, आंध्र प्रदेश। उड़ीसा की लोक चित्रकला कौन सी है? तो पात चित्र को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में वार्षिक बोनालू उत्सव का आयोजन किया गया? तो आप सभी जानते होंगे जो बोनालू फेस्टिवल है ये काफ़ी महत्वपूर्ण फेस्टिवल है और ये तेलंगाना में मनाते हैं। ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है, आप याद रखेंगे। देखिए, इस फेस्टिवल में देवी महाकाली को समर्पित ये फेस्टिवल है, जिन्हें देवी दुर्गा का एक अवतार माना जाता है। तेलुगु में बोनम का शब्द का जो अर्थ है ना, वो भोजन या दावत से है और ये जो वार्षिक उत्सव है ये काफ़ी धूमधाम से तेलंगाना में मनाया जाता है।
लेटेस्ट Current Affairs में डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि चिकल कालो, आप सभी को याद होगा ये कीचड़ उत्सव कहाँ मनाया गया था? उत्तरी गोवा में। अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2023 ये अहमदाबाद में मनाया गया। सारंग 2023 भारत का सबसे बड़ा जो छात्र संचालित महोत्सव है ये आईआईटी मद्रास में आयोजित किया गया। थावे फेस्टिवल बिहार में। भारत के सबसे बड़े स्काई वॉक पुल का उद्घाटन कहाँ हुआ? तमिलनाडु में। फूड कॉन्क्लेव 2023 मंथन कार्यक्रम का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो ये हैदराबाद में किया गया था। अगला सवाल, चार रनवे वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, चार रनवे वाला भारत का जो पहला हवाई अड्डा है वो बन गया है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ये हवाई अड्डा कहाँ पर आता है? तो ये आता है दिल्ली में। आप सभी जानते होंगे कि वर्तमान में नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? तो ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं और इन्हीं के द्वारा चौथे रनवे का उद्घाटन किया गया है। डिस्कस करेंगे देश का पहला लेटेस्ट Current Affairs. कैबिनेट ने किस शहर में यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के एक क्षेत्रीय कार्यालय की स्थापना को मंजूरी दी? नई दिल्ली में। सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को अपनाने वाला देश का पहला नगर निगम कौन सा बना है? पटना। हरित बॉन्ड जारी करने वाला देश का पहला शहरी निकाय कौन सा बन गया है? इंदौर बन गया है। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बना है? तो कोल्लम बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया के सातवें सबसे बड़े बैंकों की सूची में कौन सा बैंक शामिल हो गया है? तो फ्रेंड्स इसमें कौन सा बैंक शामिल हो गया है? तो याद रखना है एचडीएफसी बैंक इसमें शामिल हो गया है। देखिए एचडीएफसी बैंक 40 अरब डॉलर के रिवर्स मर्जर सौदे के बाद दुनिया के सबसे बड़े निजी बैंकों की सूची में सातवें स्थान पर पहुंच गया है। एचडीएफसी लिमिटेड का एचडीएफसी बैंक में विलय हुआ था, जिसके कारण ये सातवें नंबर पर आ गया है। अगला सवाल, किस केंद्रीय मंत्री ने ड्रग्स तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा पर क्षेत्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है? तो केंद्रीय मंत्री अमित शाह जी के द्वारा की गई। कहाँ पर? तो नई दिल्ली में ये बैठक हुई थी जिसकी अध्यक्षता की गई। जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने चेन्नई से किस देश के लिए भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत एमवी एम्प्रेस को हरी झंडी दिखाई? श्रीलंका के लिए। अक्षर रिवर क्रूज का जो उद्घाटन है ये किसने किया था? अमित शाह जी ने। देश में 2025 तक कितने नैनो यूरिया संयंत्र स्थापित किए जाएंगे? कुल नौ। किस राज्य सरकार ने स्कूल में वीर सावरकर की जीवनी पढ़ाने का फैसला किया है? तो ये एमपी गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है। अगला सवाल है कि विंबलडन ग्रैंड स्लैम 2023 में जो पुरुष एकल का खिताब है ये किसने जीता है? तो फ्रेंड्स पुरुष एकल का खिताब जीता है कार्लोस अल्कराज ने। अच्छा, इन्होंने फाइनल में किसको हरा दिया है? तो नोवाक जोकोविच को हराकर यह खिताब इन्होंने अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसने national multi dimensional poverty index जारी किया है? तो देखिए ये इंडेक्स काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसे जारी किया गया है नीति आयोग के द्वारा।
इस इस इंडेक्स में बताया गया है कि उत्तर प्रदेश में 3.43 करोड़ लोगों के साथ गरीबों की संख्या में सबसे अधिक गिरावट दर्ज की गई और इसके बाद बिहार और मध्य प्रदेश का स्थान आता है। क्लास की शुरुआत में जो सवाल मैंने आपसे पूछा था कि भारत इंडोनेशिया आर्थिक और वित्तीय वार्ता शुरू करने की जो घोषणा है ये किसने की है, तो फ्रेंड्स ये घोषणा की गई है निर्मला सीतारमण, जो कि वर्तमान में हमारी वित्त मंत्री हैं। देखिए, निर्मला सीतारमण जी ने गांधीनगर में जी ट्वेंटी के वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों की जो बैठक हुई है, इसी बैठक के दौरान भारत इंडोनेशिया आर्थिक और वित्तीय वार्ता शुरू करने की घोषणा की है। इस वार्ता का जो उद्देश्य है वो दोनों देशों के बीच वैश्विक मुद्दों पर सहयोग को मजबूत करना और आपसी समझ को बढ़ावा देना है। अब रिवीजन कर लेते हैं कल के सेशन का जल्दी से। तो देखिए, किस देश के राष्ट्रपति ने खाद्य पदार्थों की कमी और बढ़ती कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए देश में आपातकाल की घोषणा की है? तो नाइजीरिया के राष्ट्रपति के द्वारा की गई। किस टाइगर रिजर्व में दुर्लभ पक्षी जैडन बेबलर देखा गया है? तो इसे देखा गया उत्तर प्रदेश के दुधवा टाइगर रिजर्व में। किस देश की संसद ने सुप्रीम कोर्ट की शक्ति को सीमित करने के लिए विधेयक को मंजूरी दी है? इजराइल के इजराइल की संसद ने। मानव हाथी संघर्ष की बढ़ती समस्याओं के समाधान के लिए गजाहा कोथा जो अभियान है यह किसने शुरू किया है? तो फ्रेंड्स इस अभियान को शुरू किया गया असम गवर्नमेंट के द्वारा। कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि artificial intelligent company X A I किसने लॉन्च की है? तो इसे एलोन मस्क के द्वारा लॉन्च की गई है। विंबलडन 2023 महिला एकल का जो खिताब है ये किसने जीता है? तो महिला एकल का खिताब जीता है मार्केटा वोंद्रोसोवा ने, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। एग्री इंफ्रा फंड के तहत बैंकों के लिए भारत, भारत नामक एक नया अभियान किसने शुरू किया है? तो इस अभियान की शुरुआत की गई थी मनोज आहूजा जी के द्वारा। नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाते हैं? तो फ्रेंड्स यह दिवस 18 जुलाई को मनाया जाता है। याद रखेंगे 1990 में भारत रत्न इन्हें दिया गया था और उन्नीस सौ तिरानवे में इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किस शहर में ड्रोन उड़ाने पर 30 दिनों के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो सुरक्षा की दृष्टि से ये प्रतिबंध मुंबई पुलिस के द्वारा लगाया गया है। कब तक के लिए? तो 30 दिनों तक के लिए। भूमि सम्मान किसके द्वारा दिए जाएंगे? तो भूमि सम्मान दिए जाएंगे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा और कहाँ पर? तो दिल्ली में दिए जाएंगे। बारहवीं मेकांग गंगा जो सहयोग बैठक है ये कहाँ पर हुई? तो फ्रेंड्स इस बैठक का आयोजन किया गया था बैंकॉक में और इस बैठक की जो सह अध्यक्षता है वो विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर जी के द्वारा की गई थी।
अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप टेन स्टैटिक जीके क्वेश्चन। लद्दाख और जास्कर पर्वत श्रेणियों के बीच कौन सी नदी बहती है? तो सिंधु नदी बहती है। अब आप मुझे बताएंगे कि सिंधु जल समझौता कब हुआ था? सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो सर्वाधिक मात्रा में देखने को मिलेगा हाइड्रोजन। पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर और श्रीनगर को कौन सा दर्रा जोड़ता है? बुर्जिला दर्रा। लघु संविधान के संविधान संशोधन को कहा जाता है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन को कहा जाता है। मनुष्यों में गुणसूत्रों की जो संख्या है ये कितनी होती है? तो 46 होती है। किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है? तो फ्रेंड्स राष्ट्रपति के वेतन पर आयकर नहीं लगता है। भारत में पश्चिमी घाट को क्या कहते हैं? सह्याद्री के नाम से जानते हैं। अब आप मुझे बताइए कि पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? भारत में कलिंग पुरस्कार को कब शुरू किया गया था? तो कलिंग पुरस्कार की जो शुरुआत है वो उन्नीस सौ बावन में होती है। फेसबुक के संस्थापक कौन है? तो मार्क जुकरबर्ग हैं। ठीक है, सीमा सड़क संगठन की जो स्थापना है वो कब की गई थी? तो 7 मई 1960 में की गई थी सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ की स्थापना। कल के सेशन में आपसे कुछ सवाल पूछे गए थे जिनके आंसर देख लेते हैं। जैसे कि पहला सवाल पूछा गया था कि अमृत भारत स्टेशन योजना किसके द्वारा शुरू किया गया एक विकास कार्यक्रम है? तो फ्रेंड्स अमृत भारत जो स्टेशन योजना है इसकी शुरुआत दक्षिणी रेलवे के द्वारा की गई थी रेलवे स्टेशनों के विकास के लिए। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला सवाल है कि निषाद कुमार ने पेरिस में एथलेटिक्स विश्व चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? तो फ्रेंड्स इन्होंने भारत को रजत पदक दिलाया। अच्छा, आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो पेरिस में किया गया था। अगला सवाल, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद का प्रावधान है? तो राष्ट्रपति पद का प्रावधान है आर्टिकल 52 में। Right answer option B. Next question था कि किस अनुच्छेद में कहा गया कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी? तो उसका सही आंसर था ऑप्शन ए आर्टिकल 75 में। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आपको करने हैं कमेंट्स बॉक्स में। विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो का जो आयोजन है ये कहाँ पर किया जाएगा? गांधीनगर, वाराणसी, नई दिल्ली या फिर चेन्नई? आंसर करेंगे आप सभी कमेंट्स बॉक्स में। खबरों में रहा मुकुर्ती नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश? नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी का जो दांडी मार्च है ये किसका हिस्सा था? असहयोग आंदोलन, स्वशासन लीग या संघ, सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर भारत छोड़ो आंदोलन।
नेक्स्ट एंड लास्ट सवाल है कि हिंद महासागर और लाल सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? बाब अल मंदेब, हॉर्मुज जल संधि, बोस्पोरस जल संधि या फिर मलक्का जल संधि। तो इन सभी के आंसर आप करेंगे कमेंट्स बॉक्स में। सेशन कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और इस क्लास की जो पीडीएफ है ना, जब आप टेलीग्राम चैनल पर जाएंगे तो एग्जाम ऑर्बिट क्लासेस से लोगो आपको दिखाई देगा। जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है फ्रेंड ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको करंट से संबंधित जो भी अपडेट है ना आपकी परीक्षाओं के लिए, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, वो आपको ईजिली मिल जाएगा। साथ ही में डेली के कुछ क्वेश्चंस भी आपको कराए जाते हैं करंट अफेयर के और जीके जीएस के, वो भी आपको टेलीग्राम पर ईजिली मिल जाएंगे, जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप सभी टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा और साथ ही में अगर अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को शेयर कीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स इस क्लास में आपको बिल्कुल कम से कम समय में पूरा करंट अफेयर कवर कराया जाता है, जो कि आपकी परीक्षा के लिए जितना महत्वपूर्ण है। तो आज के सेशन को यहीं पर ख़त्म करते हैं। क्लास कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।